नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Anjali News Corner में। मैं हूं आपकी वही अंजलि। बहुत वक्त लगा हमें आप तक आने में, बहुत फरियाद की खुदा से आपको पाने में। कभी तुम ये दिल तोड़कर मत जाना, हमने उम्र लगा दी आप जैसा सनम पाने में। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। आज के दिन जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी ओर से ढेर सारी गुड विशेस हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब कल का इंतजार मत करो, क्योंकि कल तुम्हारा इंतजार नहीं करता, इसलिए कल हमेशा कल आता है। अगर आपको खुद पर भरोसा है तो आप जिसे चाहते हो उसे हासिल करके रहोगे। कमजोर लोग ठोकर खाकर बिखर जाते हैं, लेकिन कोशिश करने वाले ठोकर खाकर एक इतिहास रचते हैं। फैसला आपके हाथ में है कि आपको क्या करना है। रिस्क लेना सीखो, जीत गए तो खुश हो जाओगे, अगर आप हार गए तो आपको सीखने को मिलेगा। आकाश तब रोशन होता है जब वह आग की तरह जलता है। इसी तरह जितना अधिक आप अपने आप को रगड़ते हैं उतना ही आप अधिक चमकेंगे। अधूरा ज्ञान कभी मत लो, क्योंकि अधूरा ज्ञान आधे जल से भरे घड़े की तरह होता है, काम आता नहीं मगर छलकता बहुत है। भलाई करते रहिए एक बहते पानी की तरह, क्योंकि बुराई एक कचरे की तरह होती है जो अपने आप किनारे आ जाती है। गलती आपके प्रयास की निशानी होती है, जबकि सफलता आपकी निशानी होती है। जीतने के लिए खुद में हौसला होना चाहिए, क्योंकि हारने के लिए बस एक डर ही काफी है। भीड़ में गलत राह पर चलने से अच्छा है कि अकेले खुद का राह निश्चय करो। वैसे भी शेर हमेशा अकेला ही चलता है। हार क्या है? मन के अंदर ठान लेना मुझसे नहीं होगा, ये हार है। हमेशा कुछ नया करने से डरना, ये हार है। मुझसे नहीं होगा ये कहना हार है। तुम करो मैं बाद में करूंगा, ये हार है। जीत क्या है? कभी भी कुछ करने से नहीं डरना, ये जीत है। मैं करूंगा चाहे जो कुछ हो, ये जीत है। वक्त को मौका मत दो कि वो तुम्हारी जिद बदल दे, बल्कि तुम जिद पे अड़े रहो कि जिद तुम्हारा वक्त बदल दे।
सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए भाग्यशाली रंग यानी कि लकी कलर रहने वाला है ऑरेंज यानी कि संतरी, और शुभ अंक रहेगा आपके लिए एक। आज आपका जो दिन है अपने कामों को तेज़ी से निपटाने में गुजर सकता है। आज आपकी टू डू लिस्ट में प्रायोरिटी के आधार पर काम पूरे करने का दबाव भी हो सकता है।
अपने आप को जो है पूरी तरह काम पर फोकस रखिएगा। आपकी प्रोडक्टिविटी भी बढ़ेगी। आपके लिए आज का जो दिन है, कई मामलों में दिन बहुत ही अच्छे रिजल्ट देने वाला रह सकता है। रिश्तों की मजबूती और प्रेरणा के लिए भी आपको समय अनुकूल नजर आएगा, ये बहुत सितारे कह रहे हैं। कुछ समय से चल रही खर्चों की अधिकता में भी आज काफी हद तक ठहराव आ सकता है। और हाँ, हर एक कार्य का हल निकालने में सक्षम भी रहेंगे आप। दूसरों पर ज़्यादा विश्वास करने की अपेक्षा अपने फैसले को सबसे ऊपर रखिएगा। बल्कि किसी पर भी मैं तो कहती हूँ कि आज विश्वास मत कीजिए तो बेटर रहेगा। खुद पर भरोसा और खुद के फैसलों पर यकीन आपको सफलता दिलवा सकता है। किसी की बातों में आकर जो है आपकी कोई योजना गड़बड़ भी हो सकती है, इसकी वजह से जो है तनाव की स्थितियां नेचुरली बन सकती हैं और संभावनाएं बन रही हैं। प्रॉपर्टी से रिलेटेड कोई भी काम आज जो है स्थगित रखिएगा। इसी के साथ ही आज के दिन आपके लिए विशेष भी हो सकता है। कई मामलों में कुछ ऐसी सफलताएं आपको मिल सकती हैं जो दूसरों के लिए प्रेरणा का काम कर सकती हैं। आपको अपने कामों पर पूर्ण रूप से काबू करना होगा। इससे आपको काफी हद तक लाभ मिल सकता है। इसके लिए जो है आप कुछ रिसर्च भी करेंगे। अपनी कुशलता से धन अर्जित करने में आप सक्षम रहेंगे। अगर आप करियर में किसी तरह के बदलाव पर विचार कर रहे हैं या बदलाव करना चाहते हैं तो ये जो समय है यानी कि आज के दिन बहुत ही श्रेष्ठ और बढ़िया रहेगा। यानी कि अगर आप नौकरी बदलना चाहते हैं, कुछ तब्दीलियां करना चाहते हैं, तो ये सब चीज़ों के लिए ये जो दिन है आज का बहुत ही अच्छा और बढ़िया रहेगा। धन से जुड़े संबंधी जो हैं सभी कार्य दिन की शुरुआत में ही पूरे हो सकते हैं। यानी धन से रिलेटेड कोई भी कार्य करना चाहते हैं वो कंप्लीट होंगे। आप अपने अंदर एक नई ऊर्जा महसूस कर सकते हैं। इसका आपको सदुपयोग करना चाहिए भरपूर मात्रा में। पिता की सलाह आपके लिए काफ़ी हद तक फायदेमंद हो सकती है, इसलिए उनकी सलाह को आप स्वीकारिए, उनको कर कर देखिए, निश्चित रूप से आप फायदे में रहेंगे। लेकिन कभी-कभी आपका अति आत्मविश्वास आपके लिए कुछ परेशानियां खड़ा कर सकता है, यानी कि आपको ओवर कॉन्फिडेंस नहीं होना है। बस अपने कॉन्फिडेंस पर विश्वास रखिए, ज़्यादा ओवर मत होइएगा। अपने विचारों में लचीलापन जो है आपको बनाकर रखना पड़ेगा। ज़्यादा वहम की स्थिति में भी मत पड़िएगा। और हाँ, अपने गुस्से पर जितना हो सके उतना काबू रखें।
अब बात करते हैं बिजनेस और करियर की, तो वो कहता है कि व्यवसाय में आज कोई बाहरी अनुबंध मिलने से मन में खुशी रहेगी। किसी उच्च अधिकारी का भी आज आपको पूरा साथ और सहयोग मिल सकता है। बस अपनी योजनाओं को गुप्त रखिए, सीक्रेट रखिए, क्योंकि दूसरे लोग इसका काफ़ी फायदा उठा सकते हैं। अगर आप किसी नए क्षेत्र में करियर बनाने की सोच रहे हैं तो आपके लिए जो परिस्थितियां हैं वो आपके फेवर में हो सकती हैं, इसीलिए बहुत ही बढ़िया रहेगा आपके लिए। व्यवसायिक स्थल पर यानी कि जहाँ पर आप काम करते हैं वहाँ पर सभी गतिविधियाँ सुचारू रूप से लगातार चलती रहेंगी। किसी कर्मचारी की वजह से कोई कार्य रुक सकता है, लेकिन आप उन मामलों को सुलझाने में भी काफ़ी सक्षम रहेंगे। बाहरी संपर्क आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकता है, यानी कि जो लोग विदेशों से जुड़े हुए हैं उसमें से आपको बहुत ही हद तक फ़ायदा मिल सकता है। आज आपके लिए नौकरी में कुछ अच्छे संकेत भी मिल रहे हैं। जो लोग नौकरी की तलाश कर रहे थे उनके लिए अवसर मिला है कि आपको नौकरी भी मिल सकती है, इसलिए इस चीज़ का आपको फ़ायदा उठाना होगा। और साथ ही अगर आपने कोई आ, कोई लैंड खरीदना है, ज़मीन खरीदनी है या फिर ऑफिस या घर खरीदना है, उसके लिए भी दिन जो है आज बढ़िया साबित हो सकता है। आप पूरी प्लानिंग के साथ अपने दस्तावेज अपने साथ रखिएगा, निश्चित रूप से आपको सफलता मिल सकती है। और साथ ही साथ अगर आप घर के बाहर जाते हैं तो अपने इम्पॉर्टेंट जो डॉक्यूमेंट्स हैं उसको साथ ज़रूर लीजिएगा। और हाँ, व्हीकल सावधानी से ही चलाइएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के लव लाइफ के बारे में। तो लव लाइफ कहती है कि पति पत्नी के संबंध सामान्य होंगे, यानी कि सभी कुछ नॉर्मल हो जाएगा। प्रेम संबंधों में किसी प्रकार की कहा सुनी भी हो सकती है, आपस में लड़ाई झगड़ा हो सकता है, इसका कारण जो है कोई भी हो सकता है और उसका असर जो है आपकी कार्यक्षमता पर बढ़ेगा, यानी कि बिजनेस में आपका फोकस इससे बहुत ज़्यादा बिगड़ सकता है, ठीक से काम नहीं कर पाएंगे और आपका मन भी बेचैन और विचलित रहेगा। प्रेमियों के लिए समय अनुकूल कहा जा सकता है। आप अपने रिश्तों में ज़्यादा संवेदनशील रहेंगे। कुछ लोग जो हैं अपने रिश्तों को जल्दी ही शादीशुदा ज़िंदगी में तब्दील होने के बारे में विचार बना सकते हैं। अगर साथी के साथ किसी तरह की गलतफहमी है तो आज आपके मनमुटाव भी दूर हो सकते हैं। यानी कि जिन लोगों की काफ़ी देर पहले से लड़ाई झगड़े चल रहे थे उनका आज जो है उनका प्रॉब्लम काफ़ी हद तक सॉल्व हो सकता है। काम की अधिकता के कारण आप अपने जीवन साथी और परिवार को समय तो नहीं दे पाएंगे, लेकिन हाँ, उनका ख्याल रखने के लिए आप समय समय पर उनसे वार्तालाप करते रहेंगे। लेकिन फिर भी आपसे संबंधों में मधुरता बनी रहेगी और आपका जो घर है उनमें आपको मान सम्मान भी बढ़ता नजर आ रहा है।
बात करते हैं स्वास्थ्य के बारे में, तो स्वास्थ्य कहता है कि स्वास्थ्य बहुत बढ़िया रहने वाला है। काम की अधिकता के कारण मानसिक थकान हो सकती है। खान पान में लापरवाही बिल्कुल भी मत बरतिएगा और हाँ, पौष्टिक आहार यानी कि हेल्दी फ़ूड, हेल्दी थिंग्स आप लेते रहिएगा। आपको वजनदार चीज़ें उठाने या फिर भारी कामों से आज बचना चाहिए। कमर या पीठ में बहुत हद तक परेशानी के आसार बने हुए हैं, ऐसे सितारे कह रहे हैं। आज आपको हेल्थ का पूरा साथ भी मिल सकता है। अपनी आपकी जो कार्यक्षमता है वो भी काफ़ी हद तक बढ़ सकती है। डायबिटीज़ से ग्रस्त व्यक्ति अपनी नियमित जांच करवाते रहिए, समय पर दवाई लीजिए और बैलेंस बना के रखिएगा। शरीर में किसी प्रकार की कमजोरी महसूस होने की संभावनाएं भी बन रही है। तो चलिए बात करते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। आज आपके लिए विशेष उपाय रहेगा कि आज आपको जो है शनि मंदिर में तेल चढ़ाना चाहिए। साथ ही साथ में आज आपको जो है गरीबों में कुछ दान भी करना चाहिए। इसी के साथ ही अगर आप किसी को उपहार भी देते हैं तो वो भी बढ़िया रहेगा। और हाँ, अपने माता पिता को खुश ज़रूर रखिएगा, क्योंकि अगर माता पिता खुश रहेंगे तो भगवान की प्रसन्नता आप पर बरसती रहेगी।